आइए इस क्वेश्चन में क्या दिया है, बोलता है कि on an item a shopkeeper offers a discount of point seven point five percent है। फिर बोलता है कि on marked price and a cashback of ten rupees per item, और फिर से उसको इतना देने के बाद भी उसे पाँच रुपए का प्रॉफिट होता है। क्वेश्चन में बोला है कि अगर एक्स मार्क्ड प्राइस है तो हमें बताना है कॉस्ट प्राइस कितना होगा। तो पहले बताइए सेलिंग प्राइस का सीन क्या है। सेलिंग प्राइस कुछ ऐसे आ रहा है, जो मार्क्ड प्राइस है ना, इस पे कितना का डिस्काउंट दे रहे हैं, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का। अगर डिस्काउंट सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का है तो कितना परसेंट उसे देना पड़ेगा, तो आप बोलेंगे देखिए 92.5% जो है पे करना पड़ेगा। तो इसका आ गया 92.5 डिवाइडेड बाई 100, ठीक है, इतना पे करना पड़ता। बट बात क्या है कि दुकानदार ने इतना पे, दुकानदार को इतना पे किया कस्टमर ने कि लो, फिर बोलता है कि ऐसा करो तुम दस रुपए का cashback ले लो, तो दस रुपए और कम गए। बात समझ में आ गई? सो इतने रुपए कम गए हैं, ये हो गया आपका क्या सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस हो गया zero point nine two five x minus दस। इतना करने के बाद भी उसे पाँच रुपए का प्रॉफिट है, तो जो कॉस्ट प्राइस है ना वो कितना हो जाएगा, सेलिंग प्राइस में से फाइव रुपीज़ कम कर दीजिए, तो zero point nine two five x minus का आ जाएगा फिफ्टीन। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे BEST PYQ का Solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।